हाय welcome back, मैं narendra kumar आपका अपना ही चैनल stock advise पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे relationship between chart and demand and supply. ठीक है दोस्तों, तो आज इसी पे बात करने वाले, तो इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा ताकि आपको सारी की सारी जानकारी समझ में आ सके। और वीडियो शुरू करने से पहले करता हूं छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और उसके बाद बेल आइकन को भी click करना नहीं भूलिएगा। तो दोस्तों आज बात करते हैं कि technical analysis जो हम लोग कर रहे हैं, जो सीख रहे हैं, तो उसमें एक डिमांड एंड सप्लाई को चार्ट पे कैसे है और चार्ट का बनने के पीछे इसका क्या रीजन होता है, राइट। जो चार्ट हम लोग रीड करते हैं ना technical analysis में, भैया उसमें डिमांड एंड सप्लाई को क्या रिलेशन है, ठीक है। तो आज इसी पे बात करेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला मैं कुछ आपको इमेज दिखा रहा हूं, आप थोड़ा सा इसको देखिए, आप इसको देख के क्या समझ पा रहे हैं, ध्यान से देखिए कि आपको क्या दिख रहा है। ये एक अगर मैं बताऊं तो दोस्तों ये है आपका प्राइस का मूवमेंट। फॉर एग्जाम्पल अगर आप इस पॉइंट पे देख पा रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे जो प्राइस है वो सौ रुपये है, राइट। ये जो प्राइस है सौ रुपये है, और जो यहाँ के जो आपको प्राइस दिख रही है यहाँ पे, ये आपको पांच सौ की है, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा बेसिक में मैं जा रहा हूं, देखिए क्या है कि मैं इसको Zero Level से मैं इस सीरीज को शुरू किया हूं, तो मैं Zero Level पे जा रहा हूं कि भैया कोई भी प्रोडक्ट सर्विसेज की प्राइस कब बढ़ती है, बता, आप अपने आप से पूछिए कब बढ़ती है, तो आप पढ़े होंगे डिमांड बढ़ने से उसकी जो भाव है, कीमत है, वो बढ़ जाती है। फिर से रिपीट करता हूं, डिमांड बढ़ने से कोई भी वस्तु की सर्विसेज की जो है प्राइस बढ़ जाती है। बात समझ पा रहे हैं? तो एक क्या हो रहा है, प्राइस बढ़ रहा है, प्राइस बढ़ रहा है, प्राइस सौ रुपया से कहां गया, पांच सौ तक। ये ठीक है ना, ये हम लोग आगे बात करेंगे ट्रेंड का, ठीक है, कि ये अप ट्रेंड डाउन ट्रेंड में अलग से बात करूंगा। तो आप अगर देखेंगे तो सौ रुपया से पांच सौ तक गया, तो सौ से पांच सौ तक गया, इसका मीन्स कब कि भैया इसमें कहीं ना कहीं डिमांड बढ़ा, इस प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ा, इस सर्विसेज को डिमांड बढ़ा, ठीक है। ये जो चार्ट जो आपको ये जो लाइन दिख रही है, प्राइस का जो मोमेंटम दिख रहा है, वो किसी का भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो प्राइस इस तरीका से अगर ऊपर गया, सौ से पांच सौ हुआ, it means कि आपका कहीं ना कहीं यहाँ पे डिमांड क्रिएट हुआ है। तो डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस बढ़ेगी। अब देखिए बहुत से लोग यहां से वीडियो स्किप कर जाएंगे, आगे सारी चीजें छूट जाएगी। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तभी आपको सारी चीजें समझ में आने वाली है। अब दूसरा मैं एग्जाम्पल लेता हूं, उदाहरण लेता हूं। तो ये आपको क्या दिख रहा है, ये यहां पे दिख रहा है कि प्राइस कहीं ना कहीं नीचे गया है। प्राइस कहीं ना कहीं नीचे जाने का मतलब कि भैया यहां पांच सौ पे था, याद कीजिए जो पीछे वाला देखे थे, और ये सौ रुपए पे आ गया।
बात समझ पा रहे हैं? यहाँ पे 500 पे था, 500 टू 100, मतलब 500 से नीचे आ गया, यानी कहीं ना कहीं अगर इसमें मैं बोलूं कि डिमांड कम गया या सप्लाई बढ़ गई। अब देखिए एक एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं, एकदम साधारण एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं कि आपको अगर डिमांड बढ़ना, ठीक है, या सप्लाई का घटना, या सप्लाई का बढ़ना या डिमांड का घटना, दोनों एक ही है। चाहे तो डिमांड बढ़ेगा तो सप्लाई कमेगी, और सप्लाई बढ़ेगी तो डिमांड कमेगी। बात समझ रहे? तो ये 500 से अगर 100 तक आया तो ये क्या हुआ है कि भैया कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगा कि यहाँ पे डिमांड कम रहा, सप्लाई ज्यादा हुआ है। बात समझ पा रहे? ये दैनिक जीवन में देखिएगा, दैनिक जीवन में इसका एग्जाम्पल है। आप कभी जाते हो मार्केट में सब्जी लेने के लिए, फॉर एग्जाम्पल छोटा कहीं मार्केट है, आप सब्जी के लिए गए हो, वेजिटेबल्स खरीदने गए। अब वहां पे होता क्या है कि अरे सब्जी वाले बहुत कम आए हैं आज और लेने वाले ज्यादा पहुंच जाए, तो वहां पे क्या करता है, 2 रुपया बढ़ा देता है, 5 रुपया बढ़ा देता है। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि डिमांड ज्यादा हो गया, लेने वाले ज्यादा हैं, बेचने वाले तो हम ही हैं, तो आज 2 रुपये ज्यादा भी कमाने का मौका आज ही है भैया, चलो आज 2 रुपये बढ़ा दो। बात समझ पा रहे हैं ना? तो इस तरीका से आपको समझना पड़ेगा, मार्केट में आउट ऑफ द बॉक्स कुछ भी नहीं हो रहा है, सारे की सारी वही चीजें हो रही है जो हम लोग को दैनिक जीवन में आसपास घटित हो रही है। जब आप अपने आप को क्वेश्चन करेंगे, अपने आप से जब क्वेश्चन करेंगे, अपने माइंड को थोड़ा सा उस पर फोकस करेंगे, ये सारी की सारी जो आपको मार्केट में जो हो रही है उसका आपको कहीं ना कहीं जवाब मिलता जाएगा। अब क्या करता हूं मैं, अब एक स्लाइड और लाता हूं, वहां पे देखिए अब क्या हुआ है, आपको ऊपर भी गया है, नीचे भी आया है। अब ये समझने के अच्छा विषय है कि भैया प्राइस यहां पे था, यहां पे अगर प्राइस था 100 रुपए, यहां पे प्राइस था 500 रुपए, याद है ना, और यहां पे था फिर से 100 रुपया। अब थोड़ा सा समझिए, अब यहां पे आती है डिमांड एंड सप्लाई, जो बहुत से आपको भ्रमित करने वाली जो बातें हुई, मैं उससे थोड़ा सा अलग करता हूं कि आप कैसे भ्रमित हो जाते हो। अब देखिए कि एक गया यहां से यहां तक, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहां से यहां तक ही गया है ऊपर और यहां से आया है नीचे, प्राइस यही हुआ है ना। तो हम लोग एज अ टेक्निकल भाषा में इसको बोलते हैं अप ट्रेंड। क्या? अप ट्रेंड। और इसको हम लोग बोलते हैं down trend. Down trend means कहीं ना कहीं डाउन ट्रेंड। अब मैं इसको एक अलग से वीडियो बनाऊंगी ट्रेंड क्या है, ठीक है, अप ट्रेंड डाउन ट्रेंड क्या है, बट इतना समझ लीजिए कि अगर प्राइस ऊपर जा रहा हो तो एक अप ट्रेंड में आता है, प्राइस नीचे जा रहा हो तो डाउन ट्रेंड में होता है, ठीक है, यही होगा। अगर प्राइस अप, अगर अप जा रही है, अगर लगातार प्राइस अप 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 जा रहा है, मीन्स कहीं ना कहीं वो अप ट्रेंड को फॉलो करेगा। अगर प्राइस कंटिन्यूअस अगर नीचे जा रहा है तो डाउन ट्रेंड को फॉलो करेगा। मैं इस पे एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, आप लोग हमारे चैनल पर बने रहिए। अब यहाँ पे एक चीज और है कि अगर मैं बोलूं कि ये, अब अगर मैं इस चार्ट को दिखा के आपको बोल रहा हूं कि भैया कहां पे डिमांड ज्यादा रहा होगा, आप बताइए। आप अपने आप से सवाल पूछिए, ए है ए, ए है बी। अब आप बताइए कि आपका डिमांड कहां पे ज्यादा रहा होगा। आपका माइंड बोल रहा है भैया ए में डिमांड ज्यादा रहा होगा, तो मैं लिख दिया डिमांड ग्रेटर देन सप्लाई। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब मैं यहां पे बोलूं कि भैया बी वाले में क्या रहा होगा, डिमांड ज्यादा है या सप्लाई ज्यादा है, अब बताइए। तो आपका माइंड क्या बोल रहा है? अगर आपका माइंड बोल रहा है कि भैया यहां पे सप्लाई ज्यादा है, तो आप सीधा लिख दीजिए ना यहां पे सप्लाई ग्रेटर देन डिमांड। तो अगर यहां पे अब दो महत्वपूर्ण बात है दोस्तों कि ये जो up trend to down trend, जो अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड में जो शिफ्ट हुआ, तो मैं बोलता हूं कि शिफ्ट इन ट्रेंड जो शिफ्ट किया, जो अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड यानी प्राइस जो ऊपर जा रहा था वहां से नीचे जाना शुरू किया, तो यानी कि ट्रेंड शिफ्ट किया। तो शिफ्ट इन ट्रेंड क्यों कर गया? अब आपको बात को समझिएगा, शिफ्ट इन ट्रेंड क्यों हुआ थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है मैं अभी बताने वाला हूं कि ये shift in demand and supply क्यों किया, क्योंकि चेंज कर गया डिमांड एंड सप्लाई आपस में, ये जो है ना ये आपस में चेंज कर गए। ध्यान से देखिएगा मैं क्या करना चाह रहा हूं। यहां पे डिमांड क्या हुआ, मैं ठीक है, और अगर मैं एक और लाइन ये करता हूं, ये नीचे की ओर लाता हूं ताकि आपको समझ में आ सके, और इसको देखिए आपस में ये दोनों चेंज कर गए ना। तो shift in trend occurs because shift in demand and supply, demand and supply shift करने से आपका ट्रेंड रिवर्सल हो गया। और वो आपको कौन बता रहा था? अभी तो मैं इतना नहीं बता रहा था कि आपको तो मैंने सिर्फ ए दिखा के प्राइस का जो मोमेंटम को दिखा के मैंने पूछा था कि भैया आपका डिमांड कहाँ पे है, तो आप बोले कि डिमांड ज्यादा तो सर ए वाला में है, सप्लाई ज्यादा कहाँ पे है, तो आपका मन बोला था कि भैया यहाँ पे है। तो किसका, किसको देख के बोला था? ये बोला था चार्ट को देख के, प्राइस को देख के, प्राइस के मोमेंटम को देख के। बात समझ पा रहे हैं? तो अगर मैं बोलूं कि shift in demand and supply no matter why, ये जो शिफ्ट डिमांड एंड सप्लाई का जो शिफ्टमेंट जो शिफ्ट हो गया एक दूसरे से, ये क्यों हुआ हम लोग को नहीं मालूम, बट हमको चार्ट इसको बता देता है। मैं पिछले वीडियो में बात किया था ना कि भैया technical analysis तो यही तो बताता है ना कि कहां पे बाई करनी है, कहां पे सेल करनी है, किस प्राइस पे बाई करनी है। उस वीडियो को नहीं देखे हैं, मैं आई बटन पे दे रहा हूं, उसको देख लीजिएगा।
बात समझ पा रहे? तो इसको समझिएगा कि ये जो डिमांड एंड सप्लाई जो शिफ्ट किया वो किस रीजन से किया नहीं पता। अभी पता कौन करेगा? पता करेगा जो फंडामेंटल एनालिस्ट होगा। अब फंडामेंटल एनालिसिस का एक काम है कि भैया कोई भी कंपनी की प्रोडक्ट का डिमांड क्यों बढ़ रहा है, क्या उसका प्रोडक्ट में कुछ अच्छा आई है, क्या उसका मार्केटिंग स्ट्रेटजी कुछ ऐसा हो गया, क्या वो कंपटीटर को कैसे बीट कर गया। तो इन तमाम तरीके की चीजें जो होता है फंडामेंटल एनालिसिस करता है। जो हम लोग technical analysis करते हो तो हम लोग प्राइस के बिहेवियर पे करते हैं, बात समझ पा रहे हैं, चार्ट को रीड करते हैं और उसके हिसाब से जो हम लोग डिसीजन लेते हैं उसको बोलते हैं technical analysis पे ट्रेड करना, इन्वेस्ट करना। बात समझ पा रहे हैं? तो ये दोनों अलग अलग थीम है कि आपको भैया टेक्निकली आपको सारी सारी जो भी चीजें आपको प्रदर्शित कर रही है वो चार्ट कर रही है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपका ये जो डिमांड और सप्लाई, ये जो technical analysis में क्या है और इसका क्या महत्व है। मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जब थोड़ा सा और आगे हम लोग बढ़ेंगे, how to find proper demand zone और सप्लाई जोन, ठीक है, उसको चार्ट पे किस तरीका से देखना है, इन तमाम तरीकों पे मैं बात करने वाला हूं। जब भी मेरा वीडियो एकदम step by step step by step, क्योंकि मैं इस सीरीज को इसलिए शुरू किया हूं कि Zero Level से जो मार्केट को कुछ नहीं जानता है उसको कैसे मैं सिखा सकूं, और इसमें आप लोग मेरा सहयोग कीजिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने सोशल मीडिया पे इसको शेयर कीजिए, और ताकि भैया छोटा, बहुत छोटा जिसके पास नहीं है जानकारी नहीं है, ठीक है, जो समझना चाहते हैं मार्केट को, उस लोगों को ये सारी जानकारी मिल सके और वो भी इसी तरीका से सीखे और आगे चल के वो भी एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनेंगे। तो दोस्तों यही सारी चीजें हैं कि डिमांड एंड सप्लाई हम लोग को चार्ट ही बता देता है कि कहाँ पे डिमांड बढ़ रहा है, कहाँ पे सप्लाई बढ़ रहा है, हम लोग को क्यों बढ़ रहा है उसका रीजन फंडामेंटल एनालिसिस को देखना है। हाँ, चार्ट में क्या हो रहा है, चार्ट सारी चीजें बयां करती है, ठीक है, आउट ऑफ द बॉक्स कुछ भी नहीं होगा। जो एनालिस्ट चार्ट को रीड करना जानता है उसको और कुछ चीज की जरूरत नहीं होगी। मेरी बात को समझ पा रहे हैं? और उम्मीद है दोस्तों कि आपको मैं जो बताना चाहा, समझाना चाहा, आप समझ लिए होंगे। और फिर भी अगर कोई आपका डाउट है आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और अगर आपका कुछ राय है कि सर आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए या कुछ आप इस तरीका से कुछ कर सकते हैं जिससे बिगिनर को कुछ लाभ हो सके, तो वो भी आप जरूर कमेंट में लिखिए, मैं उस पर जरूर करूंगा। और मैं अपने एंड से हंड्रेड परसेंट एफर्ट लगाऊंगा दोस्तों कि एज अ बिगनर, आज एज ए जो नए नए जो लोग मार्केट में आना चाह रहे हैं उनको दिशा भ्रमित ना करके एक अच्छा दिशा दिया जा सके, ताकि वो अपना फाइनेंशियल हेल्थ को अच्छा रखते हुए एक ट्रेडर बनने की ओर अग्रसर हो सके। तो इसी उम्मीद से दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समापन करते हैं और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।